નમસ્કાર, CNBC બજારમાં આપનું સ્વાગત છે. આપ જોઈ રહ્યા છો Propertyguru. તો આજે આપણી સાથે ચર્ચામાં જોડાઈ રહ્યા છે એનારોક પ્રોપર્ટી કન્સલ્ટન્ટના ડાયરેક્ટર અને research head Prashant Thakur. Prashant ji, स्वागत है आपका CNBC bajar में। हम जिस तरह से देख रहे हैं रियल एस्टेट मार्केट बहुत पेन में से गुजर रहा है। अब बहुत सारी ऐसी घोषणाएं हो चुकी हैं लेकिन बाहर निकलने का रास्ता नहीं दिख रहा है। हाल ही में आपने देखा होगा फाइनेंस मिनिस्टर ने भी फाइनली अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए नई विंडो खोल दी है। जो अटके हुए प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं। आप इन प्रोसीजर्स को या स्टेप्स को किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, मेरे ख्याल से ये बहुत ही अच्छा कदम है। अगर आप देखिए तो अभी रियल एस्टेट दो तीन परेशानियों के दौर से गुजर रहा है। पहला तो ये बहुत सारे प्रोजेक्ट्स काफ़ी पीछे चल रहे हैं अपने निर्धारित समय से। बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो बिल्कुल अटके पड़े हैं, जहां पे डेवलपर्स के पास फंड बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और एक और इसका असर ये हो रहा है कि बायर्स जिन्होंने अपने पैसे लगा रखे थे उनको पोजीशन नहीं मिल रहा है और इसके वजह से पूरे बाजार में एक बहुत ही नेगेटिव सेंटिमेंट बन गया है और कोई भी बायर आज के डेट में प्रॉपर्टी खरीदने से हिचकिचा रहा है।
हम्म।
दो कारण है। एक तो वो देख रहा है कि उसके जो प्रोजेक्ट हैं वो कहीं बढ़ ही नहीं रहे, अटके पड़े हुए हैं। दूसरा ये है कि उसे थोड़ा लग रहा है कि प्रोजेक्ट अगर वो लेता है तो शायद अटक जाए, या फिर वो डेवलपर है, हो सकता है आगे चल के वो प्राइस थोड़ा गिराए क्योंकि मंदी का दौर चल रहा है।
हम्म, हम्म।
हालांकि इस दौर में अगर देखा जाए, जो अभी फाइनेंस मिनिस्टर ने चौदह तारीख को जो अनाउंसमेंट करी है कि उन्होंने बोला है कि दस हज़ार करोड़ का एक स्ट्रेस्ड फंड बनाएंगे और बाकी का दस हज़ार करोड़ बाकी पब्लिक एंटिटी या प्राइवेट एंटिटी सॉवरेन फंड इसमें लेकर आएगी। इससे एक ये फ़ायदा ये होगा कि जो अफोर्डेबल और बजट सेगमेंट में जो प्रोजेक्ट अटके पड़े हैं, जहां पे बायर्स ने पैसे लगा रखे हैं और उनको पोजीशन नहीं मिल रहा है, उनको थोड़ी उम्मीद ये बढ़ेगी कि शायद उनका प्रोजेक्ट अब कंप्लीट हो जाएगा और उन्हें पोजीशन मिलेगा। इसका एक ये पॉजिटिव इफेक्ट ये भी होगा कि बायर्स जो कि अभी तक काफ़ी नेगेटिव हो चुके थे उनको थोड़ा सा राहत मिलेगा। दूसरा जो सबसे उन्होंने अच्छा एक अनाउंसमेंट किया है पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयज़ के लिए, सरकारी एम्प्लॉयज़ के लिए एफएम ने ये अनाउंस किया है कि उन्हें जो होम लोन मिलता था उसका ब्याज दर वो 10 साल के गवर्नमेंट बॉन्ड के यील्ड से बेंचमार्क करेंगे, जिससे उनका होम लोन काफ़ी नीचे आ जाए, करीब छः से साढ़े छः दशमलव।
हम्म। हम्म।
तो इससे क्या होगा कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है, जो कि एक एक बड़ा तबका है मकान खरीदने में, वो काफ़ी क्या कहते हैं एनकरेज्ड होंगे इस तरह के प्रॉपर्टी खरीदने में।
हम्म।
सो गवर्नमेंट का आ, मुझे लगता है कि दो चीज़ों पे काफ़ी फोकस है। एक कि अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोजेक्ट को कैसे आगे बढ़ाया जाए और दूसरा है कि बायर्स को कैसे मार्केट में वापस लाया जाए।
हम्म।
तो ये पहला कदम उन्होंने जो लिया है कि सरकारी कर्मचारियों को कुछ फ़ायदा पहुंचाया जाए, क्योंकि वो काफ़ी एक बड़ा तबका है मकान खरीदने में।
जरूर जरूर, लेकिन ये मैं जानना चाहूंगी जी
लेकिन मेरे ख्याल से अभी और भी बहुत कुछ करने बाकी हैं।
जी जी डेफिनेटली वही जानना चाहूंगी, क्योंकि ये करना तो बहुत कुछ बाकी है, लेकिन आपने देखा होगा जिस तरह से उन्होंने मेंशन किया साढ़े तीन लाख अटके हुए प्रोजेक्ट्स को ये मदद करना चाहते हैं, लेकिन क्या सारे के सारे अफोर्डेबल में होंगे, वो भी तो एक बड़ा सवाल है।
हाँ जी हाँ, जी हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा। उन्होंने निर्मला सीतारामन ने ये साफ कहा था कि ये जो स्ट्रेस फंड बन, जो है ये सिर्फ उन्हीं प्रोजेक्ट पे लागू होगा जो कि अफोर्डेबल और बजट सेगमेंट में आता है, और ऐसे प्रोजेक्ट जो कि एनसीएलटी में है या एनपीए है वो इससे लाभान्वित नहीं होंगे।
हम्म। वो इसमें नहीं आएंगे। हम्म हम्म।
लेकिन आज के डेट में अगर आप देखा जाए, हाँ वो नहीं आएंगे, पर आज के तारीख में अगर आप देखिए तो करीब एक लाख पचहत्तर हज़ार यूनिट जो प्रोजेक्ट है जो एनसीएलटी में पड़े हुए हैं, वहाँ भी बायर्स ने काफ़ी खरीद रखा है।
हम्म।
और फिर करीब पौने छः लाख के ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो कि अपने समय सीमा से काफ़ी पीछे चल रहे हैं।
हम्म।
तो अभी अब, अब अगर आप अगर ये इस इस लाभ का स्कोप नैरो कर देते हैं, सिर्फ बजट और अफोर्डेबल में, और एनसीएलटी और एनपीए प्रोजेक्ट को निकाल देते हैं, तो मेरे ख्याल से उतना उतना ये इम्पैक्ट नहीं कर पाएगा। पर जैसा कि मैंने पहले कहा कि ये पहला कदम है, ना से हाँ सही, ये भी एक राहत लेकर आएगा।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से पहला कदम है और मुझे लगता है आने वाले समय में अभी बजट सेगमेंट का डेफिनेशन आना बाकी है। हमें ये देखना है कि बजट सेगमेंट की रकम क्या तय की जाती है। अफोर्डेबल का तो हमें पता है कि 45 लाख और उसके नीचे अफोर्डेबल में आते हैं, पर बजट सेगमेंट अभी तक डिफाइंड नहीं है।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से अभी उसे वो देखना बाकी है। और ये ये एक अच्छा कदम है। हमें और भी कदम की उम्मीद थी जो कि नहीं हो, हो पाया।
ज, जैसे कि
होपफुली आने वाले कुछ दिनों में शायद कुछ और अनाउंसमेंट आए। जैसे कि अभी क्या है कि मार्केट में ये उम्मीद लगाई जा रही थी कि बजट सेगमेंट जो कि 45 लाख तक सीमा निर्धारित की गई है, उस सीमा को बढ़ाकर करीब एक करोड़ तक करने की अपेक्षा की जा रही थी।
हम्म। हम्म।
उससे क्या होता है कि काफ़ी डिमांड मार्केट में बढ़ता है। और आज के डेट में क्या है कि मार्केट में बायर्स नहीं है।
हम्म।
अगर आपको बायर्स को मार्केट में लाना है, डिमांड बढ़ाना है, तो आपको बायर्स के लिए कुछ करना पड़ेगा।
हम्म।
तो जैसे ही ये रकम 45 लाख से बढ़ाकर एक करोड़ या 80 लाख से एक करोड़ के बीच में की जाती, मुझे लगता है कि काफ़ी बायर्स मार्केट में आते अफोर्डेबल हाउसिंग का फ़ायदा उठाने के लिए। अभी क्या है कि स्ट्रेस फंड से क्या होगा कि डेवलपर्स को थोड़ी राहत मिलेगी अपने अटके हुए प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए, पर बायर अभी भी उतना उत्साहित नहीं होगा मार्केट में जाकर खरीदने के लिए।
डेफिनेटली। हम्म हम्म। सही बात है, सही कहा आपने। वही जानना चाहेंगे जो ईसीबी के गाइडलाइंस को जो रिलैक्स किया गया है वो अगर आप देखा जाए तो वो आरबीआई के तहत आता है, लेकिन आरबीआई ने ना, इसको ना रिलीज करके एफएम इसको बता रहे हैं, इसका क्या मतलब समझा जाए? क्या ये आरबीआई इसको इम्प्लीमेंट करेगा? क्या आरबीआई के पास से कोई स्टेटमेंट की अपेक्षा करनी चाहिए इस पे?
देखिए, ये जो एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग जो विंडो है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स विंडो रहता है और आपने सही कहा कि इसे कायदे से आरबीआई के तरफ से पहल होना चाहिए, पर फाइनेंस मिनिस्टर ने ये भी साफ किया है कि ये जो नियम जो रिलैक्स करेंगी वो ईसीबी के तहत, वो आरबीआई के कंसल्टेशन में होगा। सो अभी फाइन प्रिंट्स तो अभी आए नहीं हैं, हमें कुछ दिन और देखना पड़ेगा कि क्या वो चेंजेस हैं। ईसीबी तो पहले भी था अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए, पर फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बोला है कि उन नियमों को थोड़ा रिलैक्स किया जाएगा, तो हमें कुछ दिन और इंतज़ार करना पड़ेगा।
हम्म।
फाइन प्रिंट्स आने के बाद हमें देखना होगा कि वो क्या नियम है जो रिलैक्स किए गए हैं। और आपने बिल्कुल सही कहा कि ये आरबीआई के कंसल्टेशन के बिना नहीं आएगा, तो मुझे लगता है अभी एक दो हफ्ते का और समय लगेगा जहां पे आरबीआई अपने गाइडलाइंस के साथ आएगी इसमें।
जबकि हमने इस डिसीजन के बाद बहुत सारे ऐसे इंडस्ट्री दिग्गजों से बात की, उनका मानना है कि ये समय की मांग नहीं थी, शायद अभी जो रिलैक्सेशन चाहिए था वो नहीं मिला है, ये जो अनाउंसमेंट आई है वो लॉन्ग टर्म में हेल्प करेंगी। क्या आपको लग रहा है नियर टर्म में ऐसे कोई मेजर्स अभी भी लेने चाहिए जिससे ये मांग बढ़ सके या जो इंडस्ट्री में पेन है वो तुरंत खत्म हो सके?
जी हाँ, जैसे मैंने आपको पहले कहा कि ये जो सारे स्टेप्स हैं ये लॉन्ग टर्म है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। अभी शॉर्ट टर्म में इमीडिएट डिमांड को बढ़ाने के लिए मैंने जैसे आपको पहले कहा कि अफोर्डेबल हाउसिंग के तहत जो बेनिफिट मिलता है, डेढ़ लाख का एडिशनल इंटरेस्ट एग्जम्पशन बेनिफिट है जो इनकम टैक्स के तहत अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए, उसकी सीमा निर्धारित की गई है कि अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोजेक्ट आपका 45 लाख तक ही होना चाहिए।
हम्म।
मेरे ख्याल से इस सीमा को बढ़ाकर 80 लाख से 1 करोड़ अगर सरकार कर देगी तो इससे काफ़ी बायर्स मार्केट में आएंगे और मेरे ख्याल से ये बहुत सही कदम होता बायर्स को एनकरेज करने के लिए और डिमांड को रिवाइव करने के लिए, जो कि हुआ नहीं, अफसोसजनक है, पर मेरे ख्याल से ये सही कदम रहता।
हम्म हम्म। तो अभी हम देख रहे हैं आपने गवर्नमेंट सर्वेंट्स के हाउसेस के बारे में बात की, आ, ये जो डिमांड या आ, चलो अगर वो अपना घर बांध अगर बिल्ड करने लेते भी हैं तो वो कौन से ऐसे रीजन्स होंगे जहां पे इसकी डिमांड बढ़ेगी या वहां पे हम आ, इसमें और बढ़ोतरी देख पाएंगे?
देखिए, मेरे ख्याल से इसका इसका बेनिफिट आपको टीयर टू सिटीज़ में काफ़ी जाएगा, क्योंकि अगर देखा जाए तो पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयज़ का जो कंसंट्रेशन है टीयर टू सिटीज़ में काफ़ी ज़्यादा रहता है और टीयर वन सिटीज़ में इसके पॉजिटिव स्टेप्स तो दिखेंगे, पर जितना टीयर टू में इसका फ़ायदा पहुंचने वाला है उतना टीयर वन में नहीं होगा।
हम्म, सही बात है। तो आ, हाल फिलहाल अभी हम देखें तो इतने सारे प्रोविजंस तो हो गए हैं, इंटरेस्ट रेट भी आप देखिए कि अब रेपो रेट से लिंक होंगे, तो क्या उससे लोन लेने में कोई सहूलियत होगी या आपको लग रहा है आप क्योंकि बायर्स और सेलर्स दोनों को मिलते रहते हैं, क्या ये इंटरेस्ट रेट रेपो रेट से लिंक करने का कोई फायदा उनको दिख रहा है?
फ़ायदा तो होगा, रेपो रेट से लिंक करने का फ़ायदा तो होगा, क्योंकि अभी चूँकि इन्फ्लेशन बहुत कम है तो ये उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में रेपो रेट और कम ही होगा। सो आने वाले नज़दीक समय में उनकी जो होम बोरोइंग कॉस्ट है वो थोड़ी कम ही रहेगी। इसका एक नुकसान तब होता है जब इन्फ्लेशन बढ़ जाए इकोनॉमी में और जब आपका आरबीआई आपको रेपो रेट बढ़ाती है, इंटरेस्ट रेट बढ़ाना शुरू करती है, तब उस समय क्या होगा कि आपके इंटरेस्ट रेट ऊपर जाना शुरू करेंगे। पर अभी नियर टर्म में अगर देखा जाए, जिस तरह से क्रूड ऑयल के प्राइसेस अभी कंट्रोल में है, इन्फ्लेशन काफ़ी नीचे है, मुझे लगता है कि ये स्टेप रेपो रेट से लिंक करने का काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा और home borrowing cost home loan के रूप में कम होगी।
हम्म।
मेरे ख्याल से अच्छा कदम है ये और ये काफ़ी इनकरेज करेगा बायर्स को आ, मकान लेने में।
हम्म।
और मैं एक चीज़ फिर से आपको हाईलाइट करना चाहूँगा कि भले स्लो डाउन चल रहा है, पर ये एक बहुत ही सही समय है एक होम बायर को जो कि एंड यूज़ के लिए मकान खरीदना चाहता है।
हम्म।
आपका होम लोन काफ़ी कम है, प्राइजेस काफ़ी साल से स्टैग्नेट है, कहीं बढ़े नहीं है।
हम्म। हम्म।
मार्केट में बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट है जो ready to move in category में है और डेवलपर आपको काफ़ी अच्छे स्कीम्स दे रहा है प्रोजेक्ट खरीदने के लिए।
हम्म।
तो अगर आप एक बायर हैं जो अपने एंड यूज़ के लिए मकान खरीदना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से अभी भी बहुत अच्छा समय है, आप मकान खरीद सकते हैं।
नहीं, ये बहुत अच्छी बात कही आपने कि એક अच्छा समय है जहां आप घर खरीद सकते हैं। તો જે રીતે અત્યાર સુધી પ્રશાંતજીએ કીધું તે પ્રમાણે કે જે એફએમએ ઘોષણાઓ કરી છે લાંબા ગાળા માટે તમને ફાયદાકારક રહેશે અને ખાસ કરીને અફોર્ડેબલ અને મિડ સેગમેન્ટમાં જે ઘરો આવે છે એમના માટે આ ઘોષણા ખૂબ જ સારી રહેશે. જે કહી શકાય કે જે ઇન્ટરેસ્ટ રેટ આપણે રેપોલિંગ રેપો રેટ સાથે જે લિંક કરવામાં આવ્યું છે એ દરેક બેંક હવે પાસ ઓન કરતી દેખાશે અને થોડે વધતે અંશે કહી શકાય ને કે એનો ઇમ્પેક્ટ હોમ બાયર્સ પર આવશે, પણ બીજું બધું તો આવતું રહેશે, પણ અત્યારે એક સારો સમય છે ઘર ખરીદવાનો. ઝડપથી એક નાનકડો વિરામ લઈ લઈએ અને પછી આ ચર્ચાને વધુ આગળ વધારીએ. એક નાનકડા વિરામ બાદ આપનું સ્વાગત છે. એનારોકના Prashant Thakur આપણી સાથે જોડાયેલા છે. પ્રશાંત जी, फिर से एक बार आपका स्वागत है। जिस तरह से हमने हाल ही में आपकी एक रिपोर्ट पढ़ी और इस रिपोर्ट में अहमदाबाद पे खूब फोकस किया हुआ था, जिस तरह से हम देख रहे हैं अहमदाबाद में भी अफोर्डेबल हाउसिंग में जबरदस्त इजाफा हुआ है, क्या डिटेल दे पाएंगे?
जी हाँ, अहमदाबाद में अगर देखा जाए तो पिछले छः सात सालों में करीब सवा लाख के लगभग नए सप्लाई आए हैं और जिसमें 50 से 55 प्रतिशत जो प्रोजेक्ट है अफोर्डेबल कैटेगरी में आते हैं।
और अहमदाबाद के साथ सबसे अच्छी बात ये रही है कि बाकी शहरों के तुलना में यहाँ पे प्राइसेस बिल्कुल अचानक से नहीं बढ़े हैं, ग्रेजुअली बढ़े हैं और अभी भी बहुत कंफर्टेबल जोन में है।
हम्म हम्म।
तो मेरे ख्याल से अगर आप अहमदाबाद जो आपको फैसिलिटी देता है, जिस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर अहमदाबाद में, अगर आप उसको उसके इक्विवेलेंट शहर से कंपेयर करेंगे तो अभी भी यहाँ पे दरें काफ़ी अट्रैक्टिव है, काफ़ी कम है। एक छोटा सा उदाहरण लीजिए, पुणे जो कि वेस्ट में एक एक बड़ा मार्केट है, अहमदाबाद में भी इंफ्रास्ट्रक्चर, फैसिलिटीज़ सब कुछ उसी के बराबर है, लेकिन फिर भी पुणे का प्राइस अहमदाबाद से ऑलमोस्ट डेढ़ गुना है।
हम्म हम्म।
तो मेरे ख्याल से एक निवेशक के लिए अहमदाबाद बहुत ही अट्रैक्टिव मार्केट है।
हम्म।
और और लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप देखें तो अहमदाबाद का ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट भी काफ़ी अच्छा है। और सबसे बड़ी बात, अभी केंद्र और राज्य दोनों सरकारें एक है बीजेपी की, तो कोऑर्डिनेशन भी काफ़ी अच्छा चल रहा है।
हम्म।
तो आप देखिएगा कि जो गुजरात और अहमदाबाद खास करके जहाँ पे डेवलपमेंट उनका एक पिलर रहा है, ये आने वाले समय में और भी बढ़ेगा। तो मेरे ख्याल से अफोर्डेबल हाउसिंग और बजट हाउसिंग के लिए एक बहुत ही अच्छा मार्केट है, जहाँ पे आगे काफ़ी अच्छे समय आने वाले हैं।
तो अगर हम प्राइस की बात करें, आप कह रहे हैं कि इतना बड़ा इजाफा नहीं हुआ है, ग्रेजुअली प्राइसेस बढ़ते दिखे हैं, लेकिन आज अगर हम कोई अफोर्डेबल सेगमेंट में घर खरीदने जाए तो एरिया क्या होगा और उसके प्राइसेस क्या होंगे?
देखिए, अहमदाबाद में एसजी हाईवे में मेरे जहन में सबसे ऊपर आता है, काफ़ी सही मार्केट है।
हम्म
और मेरे ख्याल से अगर एक चीज़ मैं और आपको ये बताना चाहूँगा कि जैसा कि मैंने पहले कहा कि अहमदाबाद में जो आपकी जो दरें हैं अचानक से नहीं बढ़ी हैं, उससे एक फ़ायदा ये होता है कि अगर प्राइजेस अचानक से नहीं बढ़ी हैं तो अचानक से क्रैश भी नहीं करती हैं।
हम्म हम्म हम्म
बाकी शहरों में हमने देखा है कि प्राइजेस बहुत तेज़ी से बढ़ी और अचानक से नीचे आ गई। तो अहमदाबाद एक ही बहुत स्टेबल मार्केट रहेगा और मेरे ख्याल से आप एसजी हाईवे देख सकते हैं अफोर्डेबल के लिए।
हम्म हम्म तो उसकी रेंज क्या होगी? क्या पचास लाख के ऊपर के घर वहां बिक रहे हैं या उससे नीचे भी मिल रहे हैं?
नहीं, उससे नीचे भी मिल रहे हैं। सो अहमदाबाद के लिए सबसे सही रेंज मेरे ख्याल से आपका 35 लाख से 55 लाख के रेंज में काफ़ी अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं उपलब्ध और आपको अच्छे रेट में वहाँ मिल जाएंगे। और इनका आगे चल के लॉन्ग टर्म में प्राइस एप्रिसिएशन का पोटेंशियल भी काफ़ी सही है। तो आप देखिए, दो तीन बातें हमें ध्यान में रखनी चाहिए। लोकेशन तो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। अगर आप जैसे मेरे से आपने सवाल पूछा कि कौन सा लोकेशन सही होगा, अफोर्डेबल के लिए सबसे सही लोकेशन वो होता है जहाँ पे आपके एम्प्लॉयमेंट, खास करके मैन्युफैक्चरिंग, लघु उद्योग, एसएमईज का ज़्यादा प्रेजेंस हो, क्योंकि अफोर्डेबल हाउसिंग का डिमांड इसी सेक्टर से आता है।
हम्म हम्म हम्म
आप अफोर्डेबल हाउसिंग ऐसे लोकेलिटी में नहीं एक्सपेक्ट कर सकते जो कि हाई एंड हो।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से आ, किसी एक नाम के बजाय आप बायर को ये देखना चाहिए मकान खरीदने से पहले, खास करके अफोर्डेबल सेगमेंट में, कि उसके आसपास लघु उद्योग, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है कि नहीं, क्योंकि डिमांड वहीं से आता है और वहीं से आपको खरीदार भी मिलते हैं और इसी एरिया में अफोर्डेबल हाउसिंग आते हैं।
हम्म। तो क्लियर एज एज ए निवेशक अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो ये एक अच्छा प्रोस्पेक्ट होगा कि ऐसी जगह ढूंढे कि जहाँ पे आपको आ, कोई आ, कोई गृह उद्योग होता हो या कोई इंडस्ट्री होती हो। और आप आप देखें तो एस जी हाईवे जो आप बता रहे हैं उसके आगे तो आप बहुत सारे ऐसे गोडाउन्स भी देख सकते हैं, वेयर हाउसेस भी देख सकते हैं और कमर्शियल भी देखें तो लीज कमर्शियल बहुत ज़्यादा तौर पर आगे बढ़ रहा है, खास करके IT भी।
जी हाँ, और अभी क्या है कि जीएसटी आने के बाद और काफ़ी alternate asset class, for example जैसे आप देखिए वेयर हाउसिंग हो गया, सीनियर सिटीजन सिटीजन हाउसिंग हो गया, तो इस तरह के चीज़ काफ़ी आ रहे हैं, रिटेल्स मॉल्स भी आ रहे हैं और ये सब इन जगहों पे आएंगे जहाँ पे लैंड पार्सल बहुत पड़ा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये ऑब्वियसली शहर के बीच में नहीं आएगा, ये आपके शहर के बाहरी इलाके में आएगा या ऐसे इलाके में आएगा जहाँ पे लैंड काफ़ी उपलब्ध है।
हम्म हम्म
तो मेरे ख्याल से ये जो ग्रोथ आप देखेंगे, हर शहर की जो ग्रोथ हो रही है आजकल, वो शहर के बाहरी हिस्सों में हो रही है।
हम्म हम्म पेरिफेरल एरिया बढ़ गया है।
क्योंकि होता क्या है कि कोई एक शहर पुराना बसा हुआ शहर, और अहमदाबाद भी काफ़ी पहले का बसा हुआ शहर है, हाँ, सो आप देखेंगे कि उसका एक्सपेंशन सर्कुलर तरीके से होता है और अहमदाबाद में तो इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा है, और क्योंकि अफोर्डेबल हाउसिंग में सबसे बड़ा चैलेंज यही होता है कि प्रोजेक्ट तो बन जाते हैं लेकिन सड़कें नहीं होती है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता है।
हम्म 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 हम्म
तो मेरे ख्याल से एक ये भी ध्यान रखना चाहिए, अपार्ट फ्रॉम एसएमईज और उद्योग हैं कि नहीं, हमें ये भी देखना चाहिए कि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है।
ट्रू।
तो पर मेरे ख्याल से अहमदाबाद इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में काफ़ी आगे है, तो उतनी परेशानी उतनी दिक्कत नहीं होगी।
और इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं तो हाल ही में वीकेंड के दरमियान ही एक सम, जो न्यूज़ आती देखी कि अभी 2023 तक बुलेट ट्रेन भी शुरू हो जाएगी, तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज होगा मुंबई से अहमदाबाद को कनेक्ट करने के लिए।
जी जी हाँ, जी हाँ, काफ़ी ये होगा। और आने वाले समय में आप देखिएगा इस कनेक्टिविटी की वजह से लोग ट्रैवल करने से झिझकेंगे नहीं। आज के समय में क्या होता है, अगर आप मुंबई का उदाहरण लीजिए, लोग काम करने के लिए साउथ मुंबई में आते हैं पर वो रह रहे हैं नवी मुंबई थाने में और आने जाने में काफ़ी समय लगता है।
हम्म
आने वाले समय में जो बुलेट ट्रेन्स, जो सड़कें आ रही हैं, आप देखिएगा पुणे, मुंबई, अहमदाबाद, ये सब एक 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 कॉरिडोर की तरह से उभर कर आएगा, जिसकी वजह से ग्रोथ काफ़ी अच्छे होने वाली है।
हम्म हम्म
और मेरे ख्याल से, जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो मेरे ख्याल से अभी आपको सही मौका है जहां पे आप वैल्यू पिक कर सकते हैं। डेवलपर जहां आपके साथ बैठकर निगोशिएट करने को तैयार है, आपको बहुत सारे प्रोजेक्ट काफ़ी सस्ते दर पर मिल रहे हैं। पर मैं फिर यही कहना चाहूँगा कि निवेशक जो है इस मार्केट में अगर आना चाहते हैं तो उन्हें थोड़ा लॉन्ग टर्म व्यू लेना पड़ेगा। और अगर आप अपने एंड यूज़ के लिए खरीदना चाहते हैं, आप लेकर उसमें रहना चाहते हैं, तो ये सबसे सही समय है।
अभी फिलहाल कितनी इन्वेंट्रीज होंगी अहमदाबाद में जो अवेलेबल हो पाएंगी होम बायर्स को?
अभी आ, करीब आ, देखा जाए तो करीब 30 से पैंतीस हज़ार के लगभग ऐसे यूनिट हैं जो कि अभी बिके नहीं हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा कि करीब सवा लाख से डेढ़ लाख के लगभग सप्लाई आई है पिछले आठ नौ सालों में, तीस से पैंतीस हज़ार अभी भी अनसोल्ड पड़ा हुआ है।
हम्म हम्म
तो मेरे ख्याल से ये ये लो हैंगिंग फ्रूट होगा उन बायर्स के लिए जो कि वैल्यू पिक करना चाहते हैं।
हम्म हम्म। हाल ही में आपने देखा कि अहमदाबाद में जो रियल रीडेवलपमेंट जो रुका हुआ था उसको मंजूरी मिल गई है। क्या उससे प्रॉपर अहमदाबाद में भी क्या कंस्ट्रक्शन बढ़ेगा? क्या वहाँ पे अफोर्डेबल सेगमेंट है या वहाँ लग्जरी प्रोडक्ट ज़्यादा बन रहे हैं अभी?
देखिए, जो शहर के बीच के हिस्सों में है, अभी भी अहमदाबाद में आपको वहाँ पे चलन है इंडिपेंडेंट हाउस या फिर थोड़े हाई एंड प्रोजेक्ट्स में। तो मेरे ख्याल से आने वाले समय में शहर के बीच हिस्सों में, रिहायशी इलाकों में अफोर्डेबल तो मुश्किल है, पर वहाँ पे बजट और और उससे थोड़े ऊपर के प्रोजेक्ट काफ़ी आएँगे और अफोर्डेबल के लिए हमें अभी भी शहर के थोड़ी बाहरी इलाकों में देखना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म। तो कौन से ऐसे इलाके हैं, एक एसजी हाईवे तो आपने बताया, लेकिन उसके अलावा कौन से ऐसे इलाके या एरियाज हैं जहां पे अफोर्डेबल सेगमेंट ज़्यादा बूमिंग है और या तो इन्वेस्टर हो या घर का एंड यूज़र हो, दोनों के लिए वो सूटेबल है?
देखिए, अभी आज के तारीख में किसी एक एक माइक्रो मार्केट पे तो बोलना मुश्किल होगा, इसलिए मैंने आपको पहले बताया कि हमें अपने हिसाब से, अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं एक लग्जरी प्रोजेक्ट ले रहा हूँ और तब उस हिसाब से मुझे देखना पड़ेगा कि वहाँ पे सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, स्कूल, कॉलेजेस, कनेक्टिविटी कैसा है, और ऐसा प्रोजेक्ट जहाँ पे आप आ, सारे जो सुविधाएं हैं जो एक एक लग्जरी होम बायर देखता है वो होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म।
उस हिसाब से आपका आ, अगर अफोर्डेबल का अगर आप देखें, अफोर्डेबल में जिस बजट की हम बात कर रहे हैं वो शहर के बीच में आना मुश्किल है।
तो क्या उसमें बोपल एरिया है या वस्त्राल है या न्यू मणिनगर है, क्या ये विस्तार आ, आ सकेंगे?
सो अभी मेरे ख्याल से हाँ जी हाँ, वो उसमें आ जाएंगे।
ओके ओके और आखिर में जानना चाहूँगी कि अगर अहमदाबाद की तो बात कर ली है हमने, क्योंकि ग्लोबली हम देखें तो गुजरात काफ़ी एक्सपैंड हो चुका है, वो आप चार मेट्रो सिटीज़ भी देख लें, सूरत, बड़ौदा, राजकोट, वहाँ पे भी डेवलपमेंट अच्छा हो रहा है। क्या कच्छ और वहाँ पे भी आपको आ, क्या दिख रहा है कि वहाँ पे ग्रोथ आने वाले दिनों में है कि वहाँ पे डिमांड कम है अभी?
देखिए, अगर हम पूरे गुजरात की बात करें तो मुझे लगता है पूरे पूरे देश में सबसे वेल प्लेस्ड ये राज्य है, जहाँ पे आपका मैन्युफैक्चरिंग है, सर्विस सेक्टर है, कच्छ की जो आप बात कर रहे हैं टूरिज्म सेक्टर है, और यहाँ पे काफ़ी प्रोग्रेसिव गवर्नमेंट रही है और और यहाँ पे लोगों के पास पर्याप्त मात्रा में पैसा भी है।
हम्म हम्म।
तो मेरे ख्याल से एक real estate development, long term development के लिए हर कुछ यहाँ पे है। और जैसा कि मैंने पहले कहा कि अभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट का कोऑर्डिनेशन काफ़ी अच्छा है, स्टेबल गवर्नमेंट है, काफ़ी इनिशिएटिव्स आने वाले हैं, बुलेट ट्रेन्स, एस आने वाले हैं। तो मेरे ख्याल से अगर आप वेयर हाउसिंग देखें, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर देखें, सीनियर सिटीजन देखें, को लिविंग देखें, को वर्किंग देखें, तो मुझे लगता है आने वाले समय में गुजरात इस इन सारे चीज़ों से बेनिफिट करने के बहुत ही यूनिक पोजीशन में है।
हम्म हम्म
और मैं बार बार यही कहता हूँ कि ये समय ऐसा है कि जहाँ निवेशकों को एक लॉन्ग टर्म व्यू लेना चाहिए, दरें काफ़ी कम है और आपको वैल्यू पिक करना चाहिए और लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए। मेरे ख्याल से काफ़ी सही समय रहेगा ये। और गुजरात की स्टोरी काफ़ी स्ट्रांग है। कच्छ की जो आप बात कर रहे हो, वहाँ पे टूरिज्म हमें सबको पता है, वहाँ पे काफ़ी वाइब्रेंट है।
हम्म हम्म हम्म
सो एक एक जो होलिस्टिक जो पिक्चर आती है उस इस राज्य की, मुझे लगता है ये बहुत ही स्ट्रांग ग्रोथ स्टोरी है रियल एस्टेट या किसी उद्योग के लिए।
ડેફિનેટલી. તો પ્રશાંતજીએ જે રીતે કહ્યું કે અત્યારે અમદાવાદમાં ખરીદારી કરવાની સારી તક છે, એ ભલે રોકાણકાર હોય કે એન્ડ યુઝર હોય, તમારે પોતાને ઘર ખરીદી રહેવું હોય તો પણ સારો સમય છે અને તમને પાંત્રીસ લાખથી લઈને પચાસ લાખ સુધીના અફોર્ડેબલ હાઉસિંગ પણ અવેલેબલ છે. અને આ નવા વિસ્તારો જે અમદાવાદ અને એની આજુબાજુના વિસ્તારો હવે વિસ્તરી રહ્યા છે, ત્યાં ખરીદારીની વધુ તક અત્યારે આવી રહી છે. ખાસ કરીને બોપલ તમે જો, વસ્ત્રાલ જુઓ, ન્યૂ મણિનગર વિસ્તાર તમે જુઓ, એસજી હાઈવે જે રીતે પ્રશાંતજીએ કહ્યું, આ બધા વિસ્તારોમાં અત્યારે સારી એવી ખરીદારીની તક ઊભી થઈ રહી છે. તો અમદાવાદ માર્કેટ અત્યારે રેસિડેન્શિયલ એઝ વેલ એઝ તમે જો જો રોકાણકાર હો તો પણ તમે રોકાણ કરી શકો છો, એક સારી તક અહીંયા મળતી દેખાઈ રહી છે. Prashant जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे इस चर्चा में जुड़ने के लिए और इस आ, सारी बातों पे चर्चा करने के लिए। Thank you so much sir. તો પ્રોપર્ટી ગુરુમાં હાલે આટલું જ. વધુ ખબરો માટે જોતા રહો CNBC Bajar. નમસ્કાર.